केंद्र की मोदी सरकार ने अपने दूसरे कार्यकाल का आखिरी पूर्ण बजट पेश कर दिया है, जिस पर लगातार प्रतिक्रियाएं भी निकल कर आ रही हैं। वहीं केंद्रीय राज्य मंत्री Krishan Pal Gurjar ने भी इस बजट पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और बजट को जनता के हित में बताया है। राज्य मंत्री Krishan Pal Gurjar ने कहा कि ये कोई राजनीतिक या चुनावी बजट नहीं है, बल्कि ये आम लोगों के हित में लाया गया विकास वाला बजट है।
हमारे साथ इस वक्त केंद्रीय मंत्री Krishan Pal Gurjar मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि बजट को लेकर उनकी क्या प्रतिक्रिया है। सर, कैसे देखते हैं इस बार इस बजट को?
देखिए, बहुत देश को आगे बढ़ाने वाला बजट है। ये उज्जवल भारत और समृद्ध भारत का बजट है। इसमें अगले 25 साल यानी कि जो अमृत काल है, यानी कि विकासशील से विकसित भारत की झलक दिखाई देती है। इसलिए इस पे हर वर्ग पर फोकस किया गया है। इसमें आप देखेंगे तो रोजगार सृजन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर पूरा फोकस है। उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, आप देखेंगे जो ये tourism development, cooperative society development, इस पर पूरा फोकस है। मतलब और ये सब रोजगार देने वाले चीज़ें हैं तीनों की तीनों।